हेलो एवरीवन, आप सभी लोगों का स्वागत है आपके अपने चैनल Multibagger Hunt में। दोस्तों, जैसे कि आप जानते हैं कि इस चैनल में हम स्टॉक्स का 360 डिग्री review करते हैं और साथ ही साथ बिजनेस और मार्केट से रिलेटेड इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन को भी डिस्कस करते हैं। फ्रेंड्स, आज जिस कंपनी के बारे में हम डिस्कस करने वाले हैं काफ़ी यूनिक उसका business model है, काफ़ी इनोवेटिव कंपनी वो मानी जाएगी। जी हाँ दोस्तों, आज हम डिस्कस करने वाले हैं Affle India लिमिटेड। दोस्तों, आज की वीडियो में आपको जानने को मिलेगा कि Affle India लिमिटेड का business model क्या है, mobile marketing क्या होती है, कस्टमर इंटेलिजेंस प्रोफाइल और कस्टमर इंटेलिजेंस प्लेटफॉर्म क्या होते हैं, किन किन मार्की इन्वेस्टर्स ने Affle India लिमिटेड में अपनी होल्डिंग रखी है, किन किन मार्की इन्वेस्टर्स ने इसमें इन्वेस्ट किया है। तो देखिए दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आप सबको एक डिस्क्लेमर देना चाहूँगा कि ये वीडियो एजुकेशनल पर्पस के लिए, अगर आपको कोई भी इन्वेस्टमेंट करनी है तो आप अपने फाइनेंशियल एडवाइजर की हेल्प से कर सकते हैं। तो देखिए दोस्तों, Affle India की लिस्टिंग हुई थी 2019 में, जुलाई 2019 में प्रिसाइजली अगर मैं कहूँ तो। तो लिस्टिंग के बाद से ही काफ़ी शानदार इसका रनअप रहा है शेयर मार्केट में, काफ़ी शानदार इसने रिटर्न दिए हैं। अभी इसकी जो लिस्टिंग का जो प्राइस था वो अराउंड 750 के अराउंड था और जो इसने अभी पिछले एक साल में हाई टच किया है वो 2200 के अराउंड टच किया है। तो आप सब देख सकते हैं कि इसने जो रिटर्न दिए हैं पिछले एक साल में तीन गुने के रिटर्न इसने प्रोवाइड किए हैं अपने इन्वेस्टर्स को। तो आप समझ सकते हैं काफ़ी ज़्यादा बज़ इसने क्रिएट की है 2019 में और ये one of the multibagger साबित हुआ है 2019 का। पर जो इस कारण जो है बहुत सारे लोगों का इसमें इंटरेस्ट जागा है, बहुत सारे लोग इसमें इन्वेस्ट करना चाहते हैं लॉन्ग टर्म को देखते हुए। पर उसको एक ही चीज़ का कन्फ्यूज़न रहता है कि Affle India एक्चुअल में करती क्या है, क्योंकि इनका जो business model है काफ़ी इनोवेटिव है, काफ़ी नया है, काफ़ी जो है इसमें यूनिक है। इस, इसको जो सही वर्ड से अगर मैं डिस्क्राइब करना चाहूँ तो काफ़ी यूनिक इनका business model है। तो देखते हैं दोस्तों, जो सबसे पहला क्वेश्चन किसी भी इन्वेस्टर के, किसी भी आम इंसान के, जो भी रिटेल इन्वेस्टर है उनके मन में आता है कि what actually Affle India does, आखिर करती क्या है कंपनी, क्योंकि इनका जो business model है वो काफ़ी यूनिक है, बिल्कुल नए तरीके से इनका जो है बिजनेस चलता है। तो देखते हैं दोस्तों, सबसे पहले यही जानने की कोशिश करेंगे कि Affle India करती क्या है, Affle India का business model क्या है। तो देखते हैं दोस्तों। तो फ्रेंड्स, आप सब लोगों ने देखा होगा कि आप सब लोगों के पास स्मार्टफोन्स हैं, बहुत सारे एप्लीकेशंस का आप यूज़ करते हैं पूरे दिन भर में। आप सबने एक चीज़ गौर की होगी कि मोस्ट ऑफ द एप्लीकेशन आप यूज़ करते हैं वो सब फ्री आती है। तो कभी आपने ये सब गौर करने की कोशिश की है कि क्यों जो है ये सारी एप्लीकेशन फ्री हैं और किस तरह से जो ये ऐप डेवलपर्स हैं, ये जो एप्लीकेशन डेवलपर्स हैं जिन्होंने कि ये ऐप बनाई है, वो किस तरह से पैसे कमाते हैं? जी हाँ दोस्तों, इस क्वेश्चन का आंसर मैं आपको दे दूंगा। तो ये है एडवर्टाइजिंग के through. How do these free apps earn money? तो इसका आंसर है एडवर्टाइजिंग। जी हाँ दोस्तों, ये सारी एप्लीकेशंस, ये सारे जो ऐप्स हैं ये कैसे पैसा कमाते हैं? एडवर्टाइजिंग के थ्रू।
तो देखिए दोस्तों, आपने कभी भी देखा होगा, मैं आपको एक एग्जांपल के तौर पे आपको एक ऐप का बताता हूँ, जैसे कि एक डेली हंट ऐप है। आपने इस ऐप का I am sure कभी ना कभी यूज़ किया होगा, डेली हंट ऐप, और या फिर आपने इसके नाम बारे में सुना होगा। तो डेली हंट ऐप क्या है, एक न्यूज़ बेस्ड ऐप है जो कि आपको न्यूज़ प्रोवाइड करता है। तो आप देख सकते हैं किसी एक डेवलपर ने उसको डेवलप किया होगा, कोई टीम उसके पीछे अभी भी वर्क कर रही होगी, क्योंकि वो डेली डेली आपको जो है न्यू इन्फॉर्मेशन, न्यू न्यूज़ आपको प्रोवाइड करते हैं। तो कोई ना कोई उनकी मेंटेनेंस एक्टिविटी, कोई भी बैकअप सपोर्ट रहता है, टीम का बैकअप टीम रहती है। तो इस प्रकार से आप देख सकते हैं कोई ना कोई टीम जो है उसको रन कर रही होगी उस ऐप को। तो वो सब टीम किस तरह से सस्टेन करेगी, किस तरह से वो ऐप डेवलपर पैसे कमाएगा, तो वो सब कमाते हैं एडवर्टाइजिंग के थ्रू। तो देखिए, marketing companies display their ads on these platform, pay these app developer accordingly. देखिए दोस्तों, अब यहाँ पे एक बात आती है मार्केटिंग कंपनीज। कुछ कंपनीज होती हैं जो कि मार्केटिंग करती हैं। तो मार्केटिंग, मोबाइल मार्केटिंग कंपनीज वो होती हैं जो कि मोबाइल में अपने प्रोडक्ट्स को, मोबाइल में अपने कस्टमर के प्रोडक्ट्स को मार्केट करती है। मार्केट करती है मतलब उनको एड्स चलाती हैं, उनको जो है मार्केटिंग करती है, उनकी, उनको पॉपुलर करती हैं। तो देखिए दोस्तों, ये जो ऐप ये डेवलप करते हैं, ये अपने प्लेटफॉर्म को अनेबल करते हैं मोबाइल मार्केटिंग कंपनीज़ को यूज़ करने के। यानी कि मोबाइल मार्केटिंग कंपनीज़ इन सब ऐप्स को जो कि फ्री में अवेलेबल होती हैं आप सबके लिए, उन सबको यूज़ करती हैं अपने कस्टमर के एड्स चलाने के लिए। यानी जो भी कस्टमर है, जैसे कि मान लीजिए एक रिबॉक आप समझ लीजिए, या नाइक का कोई भी कस्टमर है, नाइक एक कंपनी है, वो इनकी अगर एक कस्टमर होगी, उनको अपने प्रोडक्ट्स के बारे में अवेयरनेस क्रिएट करनी है, अपने प्रोडक्ट्स को जो है मार्केटिंग करनी है, तो वो इन सब कंपनीज़ को, मोबाइल मार्केटिंग कंपनीज़ को हायर करेंगी। मोबाइल मार्केटिंग कंपनीज़ जो है इन सब ऐप से टाई अप करके रखती हैं कि वो जो है अपने एड्स को, वो एड्स बनाएंगी नाइक के लिए और वो सारे एड्स जो हैं इन सब मोबाइल एप्लीकेशन में चलाएंगी। तो इस तरह से आप देख सकते हैं पूरी एक चेन बनती है। आपकी एक कंपनी है जो कि अपने प्रोडक्ट को एडवर्टाइज़ करना चाहती हैं, वो एक मोबाइल मार्केटिंग कंपनीज़ के पास जाएंगी, मोबाइल मार्केटिंग कंपनी ऐड तैयार करेंगी, उनका जो है टाई अप होगा डिफरेंट डिफरेंट एप्लीकेशन से जो कि आप सबको फ्री में अवेलेबल है, और ये सारी एप्लीकेशन अपने प्लेटफॉर्म का यूज़ करने देगी मोबाइल मार्केटिंग कंपनीज़ को एड्स चलाने के लिए, ताकि आपको वो सभी एड्स विजिबल हो सके। तो देखिए दोस्तों, एड्स जो है बहुत सारी फॉर्म्स में आप सबने देखी होंगी अपने मोबाइल में। कभी ना कभी जब भी आप मोबाइल ओपन करते होंगे तो आपको बहुत सारे फॉर्म में एड्स देखने को मिलती हैं, बैनर के फॉर्म में दिखती हैं, कभी-कभी वीडियो एक पॉपअप हो जाता है ऐड का, टेक्स्ट ऐड आपने देखी होंगी, इमेजेस का ऐड आपने देखी होंगी, इमेजेस टाइप की ऐड आपने देखी होंगी। तो ये इस तरह से बहुत सारे तरीके होते हैं एड्स को जो है आपके मोबाइल में डिस्प्ले करने के। तो देखिए दोस्तों, अब जो है एक बड़ा सवाल आता है, मोबाइल मार्केटिंग कंपनीज कौन होती हैं और मोबाइल मार्केटिंग कंपनीज में सिर्फ ऐप एप्लीकेशन मार्केटिंग ही आता है या और भी बहुत सारी इसके चैनल्स हैं। तो देखते हैं दोस्तों, देखिए, मैं विकीपीडिया से आपके लिए एक डेफिनेशन लेके आया हूँ mobile marketing की, तो आप पूरा रिलेट कर पाएंगे। देखिए, mobile marketing is a multi channel, देख सकते हैं आप मल्टी चैनल, एक ही चैनल नहीं है, बहुत सारे चैनल है। मोबाइल एप्लीकेशन एक प्रकार से एक चैनल ही है। देखिए, multi channel online marketing technique focused at reaching a specific audience on their smartphone, feature phone, tablet और any other related device through website, email, SMS, social media और मोबाइल एप्लीकेशन। तो आप देख सकते हैं मल्टी चैनल, बहुत सारे चैनल्स के तरीके से mobile marketing कंपनीज अपने प्रोडक्ट्स को, अपने कस्टमर के प्रोडक्ट्स को मार्केट करती हैं आपके मोबाइल में। तो मोबा-, मोबाइल एप्लीकेशन एक तरीके से एक चैनल है। उसके अलावा कितने चैनल्स हैं आपके सामने मैंने प्रेजेंट किए हैं। वेबसाइट हो गया, वेबसाइट में आप देख सकते हैं किसी भी वेबसाइट को आप सर्च करते हैं वहाँ पे बैनर्स चलते रहते हैं, इमेजेस रहती हैं, एडवर्टाइजमेंट होता रहता है। आप देख सकते हैं ईमेल आपको भेजे जाते हैं, बहुत सारे ईमेल्स आपने देखे होंगे, आपके स्पैम बॉक्स में बहुत सारे ईमेल्स भरे रहेंगे एडवर्टाइजमेंट के। एसएमएस आप देख सकते हैं, आपको एसएमएस आते हैं कि इस साइट पे इतना डिस्काउंट मिल रहा है, इस प्रोडक्ट पे इतना डिस्काउंट मिल रहा है। सोशल मीडिया में I am sure Facebook में आप सब अब देख चुके होंगे, फेसबुक में, इंस्टाग्राम में बहुत सारे एड्स चलते रहते हैं। तो ये सारे एड्स जो है ये सारे चैनल्स हैं जिस तरह से mobile marketing कंपनीज अपने कस्टमर के प्रोडक्ट्स को, अपने कस्टमर के जो एड्स हैं उसको जो है आपके पास पहुंचाती हैं। तो आप देख सकते हैं इसमें एक जो वर्ड आता है स्पेसिफिक ऑडियंस, इसको हम थोड़ा आगे और डिस्कस करने की कोशिश करेंगे। तो देखिए दोस्तों, इस इमेज से आप थोड़ा क्लियर कर सकते हैं। इस इमेज में आप सबको दिखाया गया है कि mobile marketing किस किस तरीके से की जाती है। तो आप देख सकते हैं ऐप्स के थ्रू, एमएमएस, एसएमएस के थ्रू, कूपन्स, बैनर के थ्रू आप जो है सर्च करते हैं वेबसाइट के थ्रू, लोकेशन बेस्ड भी आपकी जो है mobile marketing की जाती है। तो लोकेशन बेस्ड mobile marketing का मतलब होता है फ्रेंड्स, आपने कभी देखा होगा कि आप किसी मॉल के पास जाते हैं तो आपके पास जो भी आप किसी एप्लीकेशन को अगर आप वहाँ यूज़ करते हैं तो आपको जो ऐड आते हैं तो वो इस तरह के आते हैं कि जो कि मॉल से रिलेटेड हैं। जैसे ही आप उसके लोकेशन के पास पहुँचे तो आपको इस तरह का ऐड आएगा कि इस दुकान में या इस शॉप में आपको इतना डिस्काउंट मिल रहा है। तो ये आप देख सकते हैं कितना ज़्यादा रिलेटेड है, कितने ज़्यादा जो है पूरा स्पेसिफिक आपको जो है एड्स प्रोवाइड किए जाते हैं। तो ये स्पेसिफिक ऐड जो है किस तरह से होते हैं ये सब हम आगे जानेंगे। तो देखिए दोस्तों, एक क्वेश्चन आप सब आ, अपने से पूछ सकते हैं कि आपके मोबाइल पे जो ऐड आता है और आपके फ्रेंड के मोबाइल पे जो ऐड आ जाता है, या फिर आप समझिए मेरे मोबाइल पे जो ऐड आता है, क्या वो सेम होते हैं? जी नहीं दोस्तों, आपने कभी भी गौर किया होगा आपके जो सोशल मीडिया पे या आपके एसएमएस के थ्रू जो ऐड आपको मिल रहे हैं या आपके मोबाइल एप्लीकेशन पे जो ऐड आ रही हैं वो डिफरेंट होती हैं दूसरे के दूसरे के मोबाइल एप्लीकेशन पे जो एड्स आ रही हैं उनसे। तो ये सब जो है डिपेंड करता है आपके प्रेफरेंसेस पे, आपके इंटरेस्ट पे, आपकी सर्च हिस्ट्री पे। तो आप समझ सकते हैं कितना ज़्यादा ये आपकी इन डेप्थ डाटा को एनालाइज करते हैं। आप जो है क्या क्या यूज़ करते हैं, ये सब चीज़ें इन mobile marketing companies को पता चलती हैं। तो उसी के बेस पे, उसी की प्रेफरेंस को देखते हुए आपको ऐड प्रोवाइड की जाती है, बिल्कुल टारगेटेड तरीके से। तो आप देख सकते हैं how they know. अब क्वेश्चन आता है how they know about specific audience, उनको पता कैसे चलता है कि आपको कौन सी ऐड दिखानी है, आपके फ्रेंड को कौन सी ऐड दिखानी है, आपकी प्रेफरेंसेस क्या हैं, आपके इंटरेस्ट क्या हैं। तो देखिए दोस्तों, इसमें काम करता है एक सॉफ्टवेयर, इसकी जिसका इन सब चीज़ों में मदद करता है एक सॉफ्टवेयर जिसका नाम है कस्टमर इंटेलिजेंस प्लेटफॉर्म, और हम उसे बोलते हैं कंज्यूमर इंटेलिजेंस प्लेटफॉर्म। जी हाँ दोस्तों, ये एक प्रकार से सॉफ्टवेयर है। इसकी डेफिनेशन मैं आपको बता देता हूँ। It is a software that gathers, आप समझिए इकट्ठा करता है information, that gathers and analyse customer information. आपकी इंफॉर्मेशन को गैदर करता है, उसको एनालाइज करता है। देयर डिटेल्स एंड एक्टिविटी, आपकी डिटेल्स, आप किस साइट पे जाते हैं, क्या सर्च करते हैं, आपकी प्रेफरेंसेस क्या है, वो क्या चीज़ पसंद है, आप किस जॉब पे हैं, आप बहुत सारी चीज़ें इससे पता चलती हैं। आप मान लीजिए अगर आप एक डॉक्टर होंगे तो आप जो हैं अपने प्रोफेशन से रिलेटेड चीज़ें सर्च मारेंगे, आपके प्रोफेशन से रिलेटेड चीज़ें, टूल्स हैं, वो सब चीज़ें सर्च मारेंगे। आप कोई फैशन डिज़ाइनर होंगे तो आप उससे रिलेटेड चीज़ें सर्च मारेंगे। तो इससे आपके बारे में बहुत सारी इन्फॉर्मेशन इनके पास गैदर होती है और इनको वो एनालाइज करते हैं और उसी प्रकार के एड्स आपको प्रोवाइड करते हैं। This help the business to develop strong customer relation and improve their decision making. तो आप समझ सकते हैं बिजनेस को इससे क्या फ़ायदा होता है, कंपनीज जिनके एड्स ये प्रोवाइड कर रहे हैं उनको क्या फ़ायदा होता है। मान लीजिए अमेजन है, आप जो है एक डॉक्टर हैं मान लीजिए, तो आप अगर एक कुछ चीज़ें सर्च कर रहे हैं, स्टेथोस्कोप सर्च कर रहे हैं, तो आप देखेंगे आप अगर आप सर्च कर रहे होंगे तो अब जो है अमेजन को पता चल गया, mobile marketing companies को पता चल गया कि आप जो है स्टेथोस्कोप में आपका इंटरेस्ट है, तो वो जो है आपको जो अब ऐड प्रोवाइड करेगा वो स्टेथोस्कोप के ऐड प्रोवाइड करेगा, अमेजन से प्रोवाइड करेगा, अमेजन में जो डील चल रही है उसके प्रोवाइड करेगा, क्या पता फ्लिपकार्ट से प्रोवाइड कर देगा। थोड़ा मैं आपको एक सिंपल तरीके से भी समझाने की कोशिश करता हूँ कि किस तरह से ये ये चीज़ें काम करती हैं। तो देखिए दोस्तों, हर मोबाइल की एक आईडी होती है। आप उस मोबाइल आईडी में आप समझिए कि उस मोबाइल को आप यूज़ कर रहे हैं, आप जो है किसको आपकी जो कुछ प्रेफरेंसेस हैं, आपकी जो कुछ इंटरेस्ट है, आप उससे रिलेटेड चीज़ें को सर्च करेंगे। मान लीजिए कोई फैशन डिज़ाइनर है तो फैशन से रिलेटेड चीज़ों को जो है सर्च सर्च करता रहेगा, उससे रिलेटेड प्रोडक्ट्स को जो है ख़रीदेगा, उनको ऑनलाइन परचेज़ करेगा। तो आपके मोबाइल आईडी के साथ आप जो आपकी प्रेफरेंसेस हैं, आपके जो इंटरेस्ट हैं, वो सारी जो है इन्फॉर्मेशन को टैग कर दिया जाएगा। तो यानी कि आपका जो मोबाइल आईडी है उसके साथ जो है सारी इन्फॉर्मेशन को टैग कर दिया गया है कि आपके मोबाइल आईडी के जो यूज़र है उसको ये ये चीज़ें पसंद हैं। तो अभी आप इसमें ये देखिए कि आपकी पर्सनल आईडी के साथ जो है टैगिंग नहीं की गई है, यानी कि उनको नहीं पता कि मोबाइल आईडी कौन यूज़ कर रहा है, कौन बंदा है वो, उसका नाम क्या है, मेल है फीमेल है, कौन यूज़ कर रहा है, बट उनको ये सब नहीं पता है। उनको ये पता है कि मोबाइल आईडी, इस मोबाइल आईडी को यूज़ करने वाला ये ये चीज़ों को प्रेफर करता है, ये ये चीज़ों में उनका इंटरेस्ट है। तो इससे रिलेटेड वो जो भी एड्स हैं वो आपको प्रोवाइड करेंगे। तो आप इससे देख सकते हैं इसमें जो है प्राइवेसी भी थोड़ी बहुत वायलेट हो सकती है। आप कह सकते हैं कि आपकी जो है इन्फॉर्मेशन लेता है, बट वो पर्सनल आईडी आपकी नहीं रिवील होती है, आपकी पर्सनल आईडी पता नहीं चलती कि कौन एक्चुअल में यूज़र है, उसका नाम क्या है, बट मोबाइल आईडी के साथ वो जो है टैगिंग की जाती है सारी इन्फॉर्मेशन की। तो देखते हैं दोस्तों, अब हम आगे चलते हैं अपनी कंपनी के बारे में, जो कि हमारी कंपनी है वो क्या करती है Affle india, और उसका जो है mobile marketing के फील्ड में अभी तक आप जान चुके होंगे कि वो भी एक mobile marketing कंपनी है और इस फील्ड में देखिए उसका कितना बड़ा स्टेटस है। तो देखिए दोस्तों, mobile marketing के फील्ड में Affle india काम करती है और मेनली फोकस करती है डेवलपिंग कंट्रीज़ में, जैसे कि इंडिया, और ये इसका एक मेन यूएसपी है। डेवलप्ड कंट्रीज़ में बहुत सारी mobile marketing कंपनी है, बट डेवलपिंग कंट्रीज़ में को फोकस में रख के कुछ ही चुनिंदा जो है mobile marketing कंपनीज काम करती है, और उनमें से एक जो है Affle india है। Affle India has its own customer intelligence platform. जी हाँ दोस्तों, इसके पास जो है, मैं जो सॉफ्टवेयर की हम बात कर रहे थे कस्टमर इंटेलिजेंस प्लेटफॉर्म, वो इसके पास अपना खुद का एक कस्टमर इंटेलिजेंस प्लेटफॉर्म है, और इसका जो एल्गोरिथम है वो सेल्फ अपडेट के तरह का है। मतलब जिस जिस तरह से इनपुट आते जाएंगे उस उस तरह से जो है ये अपने आप को अपडेट करके उस तरह के एड्स आपको प्रोवाइड करने लग जाता है। तो ये अपने आप को सेल्फ अपने आप को अपडेट करता रहता है, इनका जो एल्गोरिथम है, इनका जो सॉफ्टवेयर है अपने आप को खुद ही अपडेट करता रहता है। तो आप समझ सकते हैं बिल्कुल ये कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की तरह वर्क करता है। देखिए, as on thirty first March two thousand nineteen Affle India has two point zero two billion consumer customer profiles. तो आप समझ सकते हैं दो बिलियन से ज़्यादा कस्टमर प्रोफाइल्स Affle india के पास है। जी हाँ दोस्तों, किसी ने सच कहा था ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी में data is a new oil, data एक नया ऑयल है। डाटा इज़ मेन जो मेन, मेन जो कंपोनेंट है, मेन जो चीज़, मेन जो फैक्टर है जो कि इस पूरे वर्ल्ड को ड्राइव करेगा वो है डाटा। तो डाटा जो है नया ऑयल होने वाला है ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी में। ट्वेंटी सेंचुरी में जो है ऑयल था जो कि सब चीज़ों को ड्राइव करता था, सारे बिजनेसेस को, उसी तरीके से ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी में डाटा होगा मेन कंपोनेंट, मेन मटेरियल जो कि सब चीज़ों को ड्राइव करेगा, सारी बिजनेस को ड्राइव करेगा। तो आप समझ सकते हैं Affle india के पास 2.02 बिलियन यानी कि दो अरब लोगों के मोबाइल डिवाइसेस के जो है कस्टमर प्रोफाइल है, उनके जो है प्रेफरेंसेस और उनके सब सर्च हिस्ट्री, ये सब उनको पता है। तो आप समझ सकते हैं कि कितना बड़ा डाटा का चंक इनके पास है। और उसमें से भी 570 मिलियन इंडिया में है, 582 मिलियन इमर्जिंग मार्केट्स में है, 867 मिलियंस डेवलप्ड कंट्रीज़ में है। तो आगे हम आपको और इम्पोर्टेंट और इंटरेस्टिंग फैक्ट्स आपको बताते हैं। तो देखिए दोस्तों, 570 मिलियन जो कस्टमर्स हैं इंडिया में, यानी कि 57 करोड़ जो कस्टमर्स हैं, मोबाइल आईडी डिवाइसेस हैं, जिनके कस्टमर प्रोफाइल्स Affle India के पास हैं, उसमें से 20 से लेकर 15 परसेंट तक के लोग जो हैं ऑनलाइन शॉपिंग करते हैं। अगर मैं इस नंबर को रफली कैलकुलेट करूँ तो ये अराउंड आता है 80 मिलियन के। 80 मिलियन मीन्स 8 करोड़ लोग जो हैं ऑनलाइन शॉपिंग करते हैं, यानी ऑनलाइन ट्रांजैक्शन करते हैं। तो जितने ज़्यादा ऑनलाइन ट्रांजैक्शन होंगे, जितने ज़्यादा इन Affle India के एडवर्टाइजमेंट के थ्रू जो है ऑनलाइन ट्रांजैक्शन होंगे, उतना ज़्यादा शेयर, रेवेन्यू शेयर जो है Affle India को मिलता है, तो उतना ज़्यादा Affle India का बिजनेस ग्रो करता है। तो आप समझ सकते हैं कितनी एसेट लाइट कंपनी है, कुछ भी इनको एसेट रखने की ज़रूरत नहीं है, जस्ट उनको जो है पूरा डाटा है इनके पास, पूरा एल्गोरिथम है, पूरा सॉफ्टवेयर है जो कि डिसाइड करता है कि इनको कौन से ऐड प्रोवाइड करने हैं। अगर उनके एड्स से जो है कस्टमर, अगर उनके एड्स ज़्यादा लुक्रेटिव हैं, ज़्यादा इंटरेस्टिंग है, लोग जो है क्लिक करते हैं, लोग परचेज करते हैं, तो इनको जो है रेवेन्यू शेयर होता है Affle India के साथ, mobile marketing कंपनीज के साथ। Affle India operates in various countries including India, South East Asia, Middle East, Africa, America, Korea, Japan, Australia. तो देखिए काफ़ी कंट्रीज़ में ये ऑपरेट करती है, इंडिया के अलावा, डेवलपिंग कंट्रीज़ के अलावा डेवलप्ड कंट्रीज़ जैसे Korea, Japan, Australia, America, Europe में भी इनका कस्टमर बेस है और वहाँ से भी आपको मैं बता चुका हूँ काफ़ी ज़्यादा कस्टमर्स के जो है इनके पास प्रोफाइल्स हैं। They have three patents in USA. देखिए चौदह साल से ये mobile marketing कंपनीज के सेक्टर में जो है काम करती हैं, तो उसमें देखिए आप तीन पेटेंट्स ये हासिल कर चुके हैं अभी तक mobile marketing के क्षेत्र में, और दस नए पेटेंट्स के लिए इन्होंने अप्लाई किया है। तो आप समझ सकते हैं काफ़ी स्ट्रॉन्ग are N D team है, काफ़ी स्ट्रॉन्ग जो है इनके पास पोर्टफोलियो है, प्रोडक्ट का पोर्टफोलियो है, काफ़ी अच्छा इनके पास एल्गोरिथम है। The key investors in Affle India are Microsoft, Centurion, Itochu, Bennett Coleman and Company Limited. देखिए आप देख सकते हैं यहाँ पे बड़े बड़े नाम मैंने आपके सामने लिखे हैं जो कि इसमें इन्वेस्टर्स हैं। माइक्रोसॉफ्ट अमेरिका की दिग्गज टेक्नोलॉजी कंपनी, सेंचुरियन एक सिंगापुर बेस्ड एक बेहतरीन कंपनी है, इटोचू एक है जापान की एक डाइवर्सिफाइड कंपनी है इटोचू। और एक मैं आपके सामने आपके लिए एक क्वेश्चन है कि Bennett Coleman and company limited कहाँ की कंपनी है और क्या काम करती है। अगर आप इसको सर्च करेंगे, गूगल सर्च करेंगे तो आप सबको एक काफ़ी बड़ी इन्फॉर्मेशन और शॉकिंग इन्फॉर्मेशन आप सबको पता चलेगी। तो I am sure वो इन्फॉर्मेशन मिलने के बाद आप प्लीज़ कमेंट पे ज़रा लिख के बताना कि Bennett Coleman and company limited कहाँ की कंपनी है और क्या करती है। तो देखिए दोस्तों यहाँ पे मैंने आपके सामने कस्टमर लगाए हैं, कस्टमर बेस लगाया है Affle India का। तो कौन-कौन से कस्टमर्स जो हैं mobile marketing के थ्रू अपने प्रोडक्ट्स को एडवर्टाइज करते हैं। देखिए अमेजन बहुत ही ज़्यादा ई कॉमर्स जो कंपनीज है बहुत ज़्यादा यूज़ करती है mobile marketing को, अपने प्रोडक्ट्स को, अपने प्रोडक्ट्स को बेचने के लिए जो है mobile marketing के थ्रू जो है अपने प्रोडक्ट्स का एडवर्टाइजमेंट चलाती है। तो अमेजन हो गया, फ्लिपकार्ट हो गया, गो आई बी वो, ये फिनटेक कंपनीज़ हैं, ये भी इस तरह के कंपनीज़ भी जो हैं अब mobile marketing के थ्रू अपने प्रोडक्ट्स को जो है बेचती हैं। पेटीएम हो गया, पेटीएम भी देखिए mobile marketing का काफ़ी ज़्यादा यूज़ करती है। और देखिए दोस्तों, इसका जो फ्यूचर है आप खुद ही सोच सकते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा लोग अभी इस लॉकडाउन के टाइम पे ज़्यादा से ज़्यादा लोग मोबाइल में अपना टाइम स्पेंड करते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा लोग जितना ज़्यादा लोग मोबाइल में टाइम स्पेंड करेंगे उतने ज़्यादा चांसेस हैं कि वो किसी ना किसी परचेज़ में इंडल्ज होंगे, किसी न किसी ऐप को डाउनलोड करेंगे, किसी न किसी ऐड पे क्लिक करेंगे। तो जितना ज़्यादा लोग इस इस mobile marketing में या मोबाइल्स में जो है इंडल्ज होंगे, उसमें जो है इन्वॉल्व होंगे, उतना ज़्यादा चांसेस हैं कि वो एड्स पे क्लिक करेंगे, कुछ चीज़ें डाउनलोड करेंगे, कुछ चीज़ें परचेज़ करेंगे और जितनी ज़्यादा ये चीज़ें होंगी उतने ही ज़्यादा जो है Affle india का रेवेन्यू बढ़ता जाएगा। तो आप समझ सकते हैं कितनी एसेट लाइट कंपनी है, कितना सिंपल, अब मैंने आपको समझा दिया है कि कितना सिंपल जो है इनका business model है। काफ़ी इनोवेटिव कंपनी है और काफ़ी शानदार कंपनी है मैं कहूँगा। तो देखिए दोस्तों, नेक्स्ट पार्ट में ये जो है फर्स्ट पार्ट है, नेक्स्ट पार्ट हम एक और नेक्स्ट पार्ट बनाएंगे Affle india के बारे में, जिसमें हम उसके जो है फाइनेंशियल को डिस्कस करेंगे, पिछले पास्ट परफॉर्मेंस को डिस्कस करेंगे और जानने की कोशिश करेंगे कि उसका फ्यूचर एस्पेक्ट क्या है। तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही। Thanks for listening. Please channel को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और हमें इसी तरह मोटिवेट करते रहिए। जय हिंद।